पहुंच चुके हैं हम लेक्चर नंबर सिक्स तक और इस लेक्चर के इनसाइड हम कवर कर रहे होंगे keyboard को। उससे जस्ट पहले हमने टास्क बार पढ़ा, टास्क बार का काम क्या है, कैसे इसे स्ट्रक्चराइज किया जा सकता और पर्सनलाइज किया जा सकता है, इसके ऑप्शंस पढ़े, टूल्स पढ़े वगैरह। उससे पहले हमने राइट क्लिक पढ़ा था और राइट क्लिक के थ्रू आप अपने पूरे कंप्यूटर को ट्रांसफॉर्म कर सकते हो अपने हिसाब से। और इस लेक्चर में हम keyboard को समझ रहे होंगे और keyboard के इनसाइड यहाँ पे ये पांच टॉपिक्स जो कि हम क्लियर कर रहे होंगे। सबसे पहले keyboard का हम स्ट्रक्चर समझ रहे होंगे कि कीज़ को ग्रुप करके उन्हें क्या नाम दिया जाता है। Symbols के नाम देखने वाले हैं, डिफरेंट टाइप के Symbols आपके keyboard पे मौजूद हैं। हम Symbols को समझ रहे होंगे कि Symbols के नाम क्या है। आगे हम उन्हें यूज़ करना भी सीखेंगे। नेक्स्ट आ रहा है keyboard सेटिंग्स, keyboard को कैसे सेटअप किया, टूल्स और ऑप्शन उसके आपको मिल जाते हैं Control panel के इनसाइड, तो वो भी हम समझ रहे होंगे इसी लेक्चर में। और लास्ट में टच keyboard, अगर आपके पास keyboard ना हो, आपके लैपटॉप या कंप्यूटर का जो keyboard है वो ख़राब है, तब भी आप माउस के थ्रू keyboard को इनेबल करके उसे यूज़ कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक के साथ। आ चुके हैं यहाँ पे keyboard की तरफ और यहाँ पे कीज़, ढेर सारे कीज़ आपको मिल रहे होते हैं। सबसे पहला की टॉप पे आ रहा होता है ई एस सी, इसे हम एस्केप की कह रहे होते हैं और इस की को हम ज़्यादातर कैंसिल करने के लिए यूज़ करते हैं। कोई चीज़ आपने एक्टिव कर ली, आप चाहते हो वो चीज़ मुझे अब नहीं चाहिए तो कैंसिल करना है। कैंसिल करने के लिए हम ई एस सी, इसका फुल फॉर्म एस्केप होता है, तो इसके थ्रू हम चीज़ों को एस्केप कर रहे होते हैं। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एफ वन की, एफ वन मीन्स फंक्शन की, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जितने भी कीज़ हैं इन्हें हम फंक्शन कीज़ कहते हैं। तो ये फंक्शनल कीज़ होते हैं, इन सब कीज़ का काम अलग-अलग होता है। आगे हम स्टेप बाय स्टेप इनका काम भी समझ रहे होंगे। इन्हें हम फंक्शन कीज़ कह रहे होते हैं। इन फ्यूचर जब मैं कहूँगा कि चलो यहाँ पे आल्ट की पकड़ के रखो और फिर एफ फोर, तो एफ फोर का हरगिज़ मतलब ये नहीं होगा ये एफ और ये फोर नहीं। एफ फोर मीन्स जो एफ फोर आपको कंबाइन मिल जाता है एक सिंगल की के ऊपर, तो आल्ट ये रहा, एफ फोर आपको ये वाला प्रेस करना होता है। तो इसी तरह हम जो जो कीज़ कंबाइन करेंगे फंक्शन कीज़ के साथ, तो हम डायरेक्ट फंक्शन कीज़ का नाम ले रहे होते हैं एफ सेवन एफ एट, तो उसका मतलब फंक्शन कीज़ में से एफ सेवन और एफ एट। तो टोटल फंक्शन कीज़ कितने होंगे, एफ वन से स्टार्ट हो जाते हैं ट्वेल्व तक, टोटल फंक्शन कीज़ ट्वेल्व आपको मिल रहे होते हैं keyboard के ऊपर। नीचे आ जाते हैं तो ये वाला स्ट्रक्चर एक दफ़ा समझ लेते हैं, फिर आगे जाते हैं। तो जैसे ही नीचे आओगे तो यहाँ पे एक की आपको दिख रही होगी और इस की को हम कह रहे होते हैं सिंबॉलिक कीज़, क्योंकि उसके ऊपर Symbols है और ये सिंबल, ये सिंबल, कुछ देर में आप सिंबल के नाम भी सीखने वाले हो। तो एक दफ़ा देखते हैं सिंबॉलिक कीज़ कौन से कौन से keyboard के ऊपर मौजूद है जिन्हें हम सिंबॉलिक कीज़ कह सकते हैं। पहला की ये हो गई, दो कीज़ यहाँ पे मौजूद है इन दोनों को, और तीन कीज़ यहाँ पे मौजूद है, दो कीज़ फिर यहाँ पे मौजूद है और तीन कीज़ यहाँ पे मौजूद है। तो इन सभी कीज़ को हम कंबाइन करके एक ग्रुप पे रखते हैं और फिर उस ग्रुप को कॉल करते हैं Symbols के नाम से। तो ये कीज़ जो भी मैंने मार्क किए हैं इन कीज़ को हम सिंबॉलिक कीज़ कह रहे होते हैं। इन कीज़ को हम कह रहे होते हैं न्यूमेरिकल कीज़, पर न्यूमेरिकल सिर्फ नहीं कह सकते क्योंकि इसके ऊपर नंबर्स के सिवा Symbols भी मौजूद है, ऊपर Symbols आ रहे होते हैं और नीचे नंबर्स है, इसलिए हम इन्हें ही कह रहे होते हैं alpha numerical keys. Alpha numerical keys मतलब वो कीज़ जिसके ऊपर नंबर भी मौजूद है और Symbols भी मौजूद है। इसके अलावा यहाँ पे ये वाले कीज़ हो गए और आपके ये वाली कीज़ हो गए, यहाँ से ये वाली कीज़ हो गए। इन सब कीज़ को हम अल्फ़ाबेटिकल कीज़ कह रहे होते हैं। इनमें अल्फ़ाबेट्स होते हैं, छोटी बी सी बड़ी बी सी यही से टाइप होता है। छोटी बी सी टाइप करना है वैसे ही इन्हें प्रेस कर लो, बड़ी बी सी टाइप करना है तो आपको यहाँ पे मॉडिफायर की इनके साथ कंबाइन करना होता है, या तो फिर इन कीज़ को जो मैं इस वक्त मार्क करने जा रहा हूँ, एक आ जाता है शिफ्ट और दूसरा C T R L stand for control, और ये विंडो की होती है और ये आल्ट की जिसे हम अल्टरनेट की कह सकते हैं। ये जो चार की मैंने मार्क किए हैं ये keyboard के दोनों साइडों की तरफ होते हैं। ये होगा keyboard का लेफ्ट साइड और ये होगा keyboard का राइट साइड। तो राइट साइड में भी आपको आल्ट की मिल जाती है और विंडो बटन मिल जाता है, कंट्रोल की मिल जाती है, सी टी आर एल जिसे कहा जाता है, और शिफ्ट की मिल जाती है। इन कीज़ को हम स्पेशल कीज़ या तो मॉडिफायर कीज़ कह सकते हैं। इन कीज़ को हम वैसे भी यूज़ कर रहे होते हैं, प्लस इन्हें बाकी कीज़ के साथ कंबाइन करके हम स्पेशल टाइप के जो टास्क होते हैं उसे परफॉर्म कर रहे होते हैं। तो इन कीज़ को हम कह रहे होते हैं मॉडिफायर कीज़। तो यहाँ पे एक की टैब और दूसरा यहाँ पे स्पेस की और नेक्स्ट यहाँ पे इंटर की। इन कीज़ को हम स्पेसिंग कीज़ कह सकते हैं। ये लेटर के अकॉर्डिंग आपको स्पेस दे रहा होता है, ये वर्ड के अकॉर्डिंग आपको स्पेस दे रहा होता है और ये लाइन के बराबर आपको स्पेस दे रहा होता है। लेटर के बराबर स्पेस चाहिए तो स्पेस प्रेस कर लो, वर्ड के बराबर स्पेस चाहिए तो टैब की प्रेस कर लो, और आपको अगर लाइन के बराबर स्पेस चाहिए तो आप प्रेस कर सकते हो इंटर की। तो इन तीन कीज को हम स्पेसिंग कीज कह सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है कैप्स लॉक और इसे कैपिटल लॉक भी कहा जाता। कैपिटल लॉक मतलब क्या होगा कैपिटल लॉक का? कैपिटल लॉक मतलब जो भी कीज आप यहाँ पे प्रेस कर रहे हो उनको कैपिटल में कन्वर्ट किया जाता। वैसे प्रेस कर रहोगे तो छोटी भी सी मिल रही होती है, जैसे ये की प्रेस करते हो तो आपकी keyboard में यहाँ पे इस साइड में कुछ लाइट होती है, वो लाइट लग जाती है। तो जब आप इन कीज़ को प्रेस करते हो वापस देखोगे ये कीज़ बड़ी बीसी में कैपिटल में आपको चीज़ें दे रहे हैं, लेटर्स दे रहा है। तो इस तरह आपको कैपिटल में चीज़ें चाहिए तो कैप्स लॉक ऑन कर लो। तो अगर आपको लेटर स्मॉल में चाहिए तो कैप्स लॉक ऑफ कर लो, आपको स्मॉल में मिल रहे होते हैं। तो कैप्स लॉक हम तब ऑन करते हैं जब सारे कीज़ और बड़े बड़े वर्ड हमने बड़े बीसी में टाइप करने हैं। बाकी अगर एक सिंगल लेटर आपको बड़ी बीसी में टाइप करना है तो आप शिफ्ट यूज़ कर सकते हो, दोनों साइडों से किसी एक शिफ्ट को पकड़ के रखो और स्पेसिफिक उस लेटर को अगर आप प्रेस करते हो तो वो लेटर आपको बड़ी बीसी में मिल रहा होता है। बाकी आपने याद रखना है हमेशा कैप्स लॉक को, कैप्स लॉक अगर ऑन होगा तो चीज़ें बड़ी बीसी में, शिफ्ट उसे छोटी बीसी में कन्वर्ट करता है। कैप्स लॉक अगर ऑफ है तो चीज़ें छोटी बीसी में, शिफ्ट उसे बड़ी बीसी में कन्वर्ट करता है। और यहाँ पे एक और की टॉप पे आ रही होती है बैक स्पेस और एक यहाँ पे ये की आ रही है डिलीट। इन दोनों कीज़ को हम डिलीट के लिए यूज़ करते हैं। तो अगर आपको वर्ड डिलीट करना है, लेटर डिलीट करना है, सेंटेंस डिलीट करना है, किसी फाइल को डिलीट करना है तो इन दो कीज़ का हम यूज़ कर रहे होते हैं। ये वाला सेक्शन होम कीज़ कहलाते हैं। तो होम कीज़ के इनसाइड आपको P R T S C N की मिल जाती है, प्रिंट स्क्रीन जिसे कहा जाता है, स्क्रॉल लॉक आपको मिल जाता है, पॉज ब्रेक मिल जाता है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ये ग्रुप मिल रहा होता है। इस ग्रुप के इनसाइड पहला की है इंसर्ट और इंसर्ट को I N S हम कह रहे होते हैं शॉर्ट में। और नेक्स्ट आ रहा है होम की, फिर एंड की और डिलीट की। डिलीट की को हम शॉर्ट में डी एल से कॉल कर रहे होते हैं।
तो यहाँ पे डी एल की भी मौजूद है। और नेक्स्ट यहाँ पे अपने पेज अप देखना है और पेज डाउन देखना है। यहाँ पे पी जी डी एन आ रहा होता है तो पी जी डी एन मतलब पेज डाउन, और यहाँ पे पी जी अप आ रहा है तो पी जी अप मतलब पेज अप। ये जो नौ कीज़ आ रहे थे इन कीज़ को हम होम कीज़ कह रहे होते हैं। इसके जस्ट नीचे आपको एरो कीज़ मिल रहे होते हैं, इसके थ्रू आप नेविगेट कर सकते हो, कर्सर को यहाँ वहाँ मूव कर सकते हो वगैरह। टोटल चार टाइप के एरो कीज़ होते हैं, एक होगा लेफ्ट एरो, दूसरा होगा राइट एरो, तीसरा होगा बॉटम एरो या डाउन एरो, और नेक्स्ट होगा राइट एरो। तो ये चार टाइप के एरोस कीज मौजूद है। नेक्स्ट आ रहा होता है न्यूमेरिकल कीज। अकाउंटिंग में और बैंकिंग में सबसे ज़्यादा ये वाली कीज यूज़ किए जाते हैं। इसके इनसाइड आपको नम लॉक मिल जाता है। नम लॉक मतलब न्यूमेरिकल लॉक। अब जब आपको माउस यूज़ करना है विदाउट माउस, मतलब फिजिकल माउस आपके पास मौजूद नहीं है, फिजिकल माउस आपके पास मौजूद नहीं है, तब आपको माउस यूज़ करना है तो कुछ सेटिंग्स होते हैं आगे आप पढ़ने वाले Control panel के इनसाइड। तो अगर आपको माउस मूव करना है तो न्यूमेरिकल कीज़ को आप ऑन कर लो। ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे ये चीज़ें एक्टिवेट होके मिल जाएंगे। ये जो Symbols आपको दिख रहे हैं ये Symbols आपको एक्टिवेट होके मिल जाएंगे, जैसे कि एंड जंप करना, डाउन आना, पेज डाउन करना, अप जाना, पेज अप करना, डिलीट करना। ये चीज़ वैसे भी सिंगल फंक्शनैलिटी कर रहे हैं तो इनको बिना नम लॉक के भी आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे ये वाले जो कीज़ है डबल फंक्शनैलिटी दे रहे हैं तो नम लॉक को अगर ऑफ करते हो तो ये एक तरह काम कर रहे होते हैं, नम लॉक को अगर ऑन करते हो तो ये दूसरे तरीके से काम कर रहे होते हैं और बिहेव कर रहे होते हैं। तो ये था टोटल यहाँ पे keyboard का स्ट्रक्चर और नम लॉक को हम न्यूमेरिकल लॉक भी कहते हैं। तो ये था टोटल स्ट्रक्चर ऑफ keyboard, समझ आ चुका होगा। और इसके इनसाइड आपको Symbols मिलते हैं, इन Symbols के नाम हम समझ रहे होंगे स्टेप बाय स्टेप। तो सिंबॉलिक की आ जाती है, सिंबॉलिक की के इनसाइड आपको ये पहला सिंबल मिल जाता है और इसके इनसाइड एक और सिंबल है। पहला सिंबल आपको चाहिए तो वैसे ही प्रेस कर लो, दूसरा सिंबल चाहिए तो शिफ्ट के साथ आपको ये की प्रेस करनी होती है। तो ये सिंबल होता है टेल्ड और टेल्डे का सिंबल और ये होता है बैक टिक, इसे प्रोग्रामिंग में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आ रहा है एक्सक्लेमेशन मार्क, वैसे प्रेस करोगे तो आपको वन मिलेगा, शिफ्ट के साथ ये की प्रेस करोगे तो आपको ये एक्सक्लेमेशन मार्क मिलेगा। अल्फा न्यूमेरिकल के इनसाइड नेक्स्ट की आ रही है टू का और इसके ऊपर एक सिंबल मौजूद है जिसे जीमेल के इनसाइड आप यूज कर रहे होते हो, इसे एट सिंबल और एट द राइट सिंबल कहा जाता। नेक्स्ट आ रहा है हैश टैग या तो फिर हम इसे हैश या पाउंड सिंबल कह रहे होते हैं और इस सिंबल को हम डॉलर का सिंबल और ये होगा परसेंटेज, इसे कैप का सिंबल या तो फिर हम इसे कह सकते हैं कैरेट का सिंबल, एंड और एम परसेंट हम इस सिंबल को कह रहे होते हैं। नेक्स्ट आ रहा है एस्टरिस्क का सिंबल और जो कि स्टार और इसे मल्टीप्लिकेशन के लिए भी हम यूज़ कर रहे होते हैं और इसे हम पावर के लिए यूज़ कर रहे होते हैं इनसाइड एक्सेल और प्रोग्रामिंग। इन दोनों को हम पेरेंथेसिस भी कह रहे होते हैं, तो ये लेफ्ट पेरेंथेसिस होगा, ये राइट पेरेंथेसिस और इन्हें आप स्मॉल ब्रैकेट्स भी कह सकते हो। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे ये वाली की, इस की को हम सिंबलिक की में रख रहे होते हैं और इसके इनसाइड आपको अंडरस्कोर मिल रहा है। अंडरस्कोर।
कब मिलेगा? जब आप शिफ्ट के साथ इसे प्रेस करोगे, वैसे ही प्रेस करोगे तो आपको माइनस, हाइफन या तो फिर डैश मिलेगा। तो इसे हम हाइफन, माइनस या तो डैश और इसे हम अंडरस्कोर कह रहे होते हैं। ये होगा प्लस और ये होगा इक्वल। और नेक्स्ट यहाँ पे आपको तीन कीज़ मजीद मिल रहे होते हैं। इन कीज़ के इनसाइड देखोगे ये वाले जो ब्रैकेट है जो कि कुछ इस तरह से आ रहा है, इन वाले ब्रैकेट्स को हम करली ब्रेसेस और करली ब्रैकेट्स कह रहे होते हैं और इन्हें मीडियम ब्रैकेट्स भी कहा जाता। और ये वाले जो ब्रैकेट्स हैं इन्हें हम लार्ज ब्रैकेट्स या तो फिर सिंपल ब्रैकेट्स भी कह सकते हैं। तो इस सिंबल को हम पाइप या तो वर्टिकल लाइन भी कह रहे होते हैं। और ये होगा बैक स्लैश। अगर आपको पाइप का सिंबल चाहिए होगा या करली ब्रेसेस चाहिए तो ज़ाहिर है शिफ्ट के साथ आपको इन कीज़ को प्रेस करना होगा। इसमें आपको सबसे पहले यहाँ पे दो डॉट्स और इन दो डॉट्स को हम कॉलन कह रहे होते हैं और एक डॉट और एक कोमा आपको मिल रहा होता है, इसे हम सेमी कॉलन कह रहे होते हैं। यहाँ पे इसे हम डबल कोट कह रहे होते हैं और इसे हम अपास्ट्रोफी या तो फिर सिंगल कोट कह रहे होते हैं। लास्ट यहाँ पे ये तीन कीज़ रह जाते हैं। इन तीन कीज़ के इनसाइड ये होगा लेस देन सिंबल, ये होगा ग्रेटर देन सिंबल, ये होगा कोमा। अब यहाँ पे इसे हम डॉट कह रहे होते हैं, पीरियड कह रहे होते हैं या तो फिर ये होगा full stop, full stop dot और पीरियड हम इसे कह सकते हैं। ये सिंबल होगा क्वेश्चन मार्क, शिफ्ट के साथ प्रेस करोगे तो क्वेश्चन मार्क मिलेगा, वैसे ही प्रेस करोगे तो आपको फॉरवर्ड स्लैश मिल रहा होता है। तो ये होगा बैकवर्ड स्लैश और इसे हम कह रहे होते हैं फॉरवर्ड स्लैश। इस की को हम राइट क्लिक कह रहे होते हैं तो ये राइट क्लिक की कहलाती है। तो माउस की इनसाइड राइट क्लिक जो होता है वो अगर ख़राब हो जाता है तब भी आप keyboard की इनसाइड से भी राइट क्लिक का यूज़ कर सकते हो। तो keyboard भी आपको राइट क्लिक का बैकअप दे रहा होता है। तो इस की को जब भी आप देखो तो समझ लो ये वाली की राइट क्लिक कहलाती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये keyboard का जो स्ट्रक्चर है वो समझ आ चुका होगा। बाकी हम आगे Shortcut commands भी पढ़ रहे होंगे और टाइपिंग भी सीख रहे होंगे, वो सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप आगे आ रहा होगा, तो स्टे कनेक्टेड। फिलहाल हम यहाँ पे इसके सेटिंग्स पढ़ते हैं। तो keyboard के कुछ सेटिंग्स होते हैं, तो मैं विंडो की प्रेस करूँगा, ये नीचे आ रहा है विंडो और इसके इनसाइड आपको सर्च करना है Control panel. अब Control panel जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग मिल रहा होता है keyboard के नाम से और इसके इनसाइड हमने माउस पहले से कवर कर लिया, माउस पढ़ लिया है Control panel. फिलहाल हम यहाँ पे keyboard पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे किसी भी एक सॉफ्टवेयर को आप ओपन कर लो, जिसे मैं यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ नोटपैड को। और नोटपैड को ओपन करने के बाद इसके इनसाइड आपको कर्सर दिख रहा होगा। तो यहाँ पे ये जो कर्सर है जो ब्लिंक कर रहा है इसका सेटअप आप यहाँ से कर सकते हो। तो कर्सर का ब्लिंक अगर आप इसे कम करते हैं और अप्लाई पे क्लिक करोगे, कर्सर रखोगे तो कर्सर ब्लिंक नहीं करेगा, ये स्टैटिक रहेगा। और अगर हम यहाँ पे इसे फास्ट कर ले, अप्लाई पे क्लिक कर ले और कर्सर रखूंगा, अब देख लो कर्सर यहाँ पे बहुत ही तेज़ी से ब्लिंक कर रहा है। तो आप यहाँ पे अपने कर्सर का जो ब्लिंक है और ब्लिंक रेट है वो कंट्रोल कर सकते हो अपने हिसाब से जो भी रखना चाहो। फिलहाल मैं यहाँ तक इसे रख लेता हूँ और अप्लाई पे क्लिक करूँगा, ये स्मूथ हमें यहाँ पे कर्सर ब्लिंकिंग दे देगा। ऊपर यहाँ पे मजीद सेटिंग्स आ रहे होते हैं आपके कर्सर का, तो करेक्टर रिपीट इसे कह सकते हैं हम। करेक्टर रिपीट के साथ पहला आ रहा है रिपीट डिले और दूसरा आ रहा है रिपीट रेट। अब जैसे मैं यहाँ पे किसी भी की को प्रेस करके रखूँगा और यहाँ पे मैंने रिपीट का जो डिले है वो लॉन्ग रखा है, इसका मतलब किसी की को आप ज़्यादा देर तक पकड़ोगे उसके बाद वो रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप अगर इसे शॉर्ट रख लेते हो, अप्लाई पे क्लिक करोगे तो कुछ देर तक किसी भी की को जैसे पकड़ के रखोगे तो वो तेज़ी से यहाँ पे स्टार्ट करके आपको लेटर्स रिपीट करना दे देता है। तो देख लो यहाँ पे ये अब रुक नहीं रहा और तेज़ी से। तो कभी-कभी हम गलती से किसी की के ऊपर हाथ रख लेते हैं तो ज़ाहिर बात है वहाँ पे हम रिपीट नहीं करना चाहते। फिलहाल मैं इसे यहाँ पे अपने हिसाब से लॉन्ग की तरफ थोड़ा दूर यहाँ पे रख रहा हूँ। और आगे नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे रिपीट रेट। तो एक लेटर के बाद जो दूसरा लेटर आ रहा है वो कितने देर में आना चाहिए, ये रिपीट रेट होता है। तो मैं यहाँ पे इसे डिलीट कर लेता हूँ और रिपीट रेट इस वक्त फास्ट है, तभी तो ये लेटर यहाँ पे फास्ट तरीके से आ रहा है और तेज़ी से आ रहा है। तो मान लें आप चाहते हो नहीं ये स्लो में आए, एक लेटर के बाद जो दूसरा लेटर है वो स्लो स्लो आए, तो अप्लाई पे क्लिक कर ले। और अब अगर की आप प्रेस करके रखते तो एक लेटर के बाद जो दूसरा लेटर होगा वो बहुत ही स्लो स्लो आ रहा होगा। तो इस टाइप की प्रॉब्लम्स अगर आपके keyboard की इनसाइड आ रहे होंगे तो सिंपल आपको Control panel की तरफ आना है और इसके इनसाइड आपको keyboard प्रॉपर्टीज़ ढूंढना है और वहाँ पे आके आप यहाँ पे अपने keyboard को सेटअप कर सकते हैं। और नेक्स्ट और लास्ट टैब इसके इनसाइड आ रहा होगा हार्डवेयर। इस वक्त हम यहाँ पे स्पीड वाले टैब पे मौजूद थे, अब यहाँ पे आ रहा है हार्डवेयर टैब और इसके इनसाइड सिर्फ आपको बताया जाता है कि मैन्युफैक्चर कहाँ पे किया गया है, तो स्टैंडर्ड keyboard है और इसे प्लग कहाँ किया गया है। तो अगर आप एक्सटर्नल keyboard यूज़ करते हो तो यहाँ पे आपको मिल रहा होता है यूएसबी पोर्ट। फिलहाल मुझे यहाँ पे प्लग्ड इनटू keyboard पोर्ट, क्योंकि मैं लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ, क्या यहाँ पे जो हमारा keyboard है वो ठीक से काम कर रहा है या नहीं वो भी मुझे यहाँ पे बताया जा रहा। बाकी प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करके आप इसके ड्राइवर्स, डिटेल्स, इवेंट्स वगैरह के हवाले से मजीद पढ़ सकते हो। तो ये थे इसके सेटिंग्स और बहुत ही कम सेटिंग्स थे पर हम यहाँ पे समझ चुके हैं। नेक्स्ट अगर माउस होगा और keyboard नहीं होगा तब भी आप keyboard को यूज़ कर सकते हो। आप यहाँ पे टास्क बार, लास्ट टाइम हमने टास्क बार पढ़ा तो उसके इनसाइड हमने पूरा सेटअप किया था यहाँ पे इस keyboard को। ये keyboard कहाँ से इनेबल होगा तो आप यहाँ पे टास्क बार पे राइट क्लिक कर लो, ये खाली एरिया पे आप राइट क्लिक कर सकते हो और टास्क बार सेटिंग पे आपने क्लिक करना होता है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे इनसाइड आपको मिल रहा होगा टच keyboard. फिलहाल मैं यहाँ पे जो टास्क बार का बिहेवियर है इसे इनेबल कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको एक keyboard दिख रहा होगा, अगर नहीं दिख रहा तो यहाँ पे इसे इनेबल कर लो। फिलहाल यहाँ पे डिसेबल है तो नहीं आ रहा, नेवर पे क्लिक किया है, पर अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ऑलवेज पे तो ये आ जाएगा keyboard. क्लिक करूंगा तो मुझे ये वाला keyboard मिल रहा होगा, इसे मैं अटैच कर सकता हूँ, अनडॉक कर सकता हूँ वगैरह। तो ये रहा keyboard, इसका पूरा सेटअप हम लास्ट लेक्चर में देख चुके हैं। अब keyboard को इनेबल करने का एक तरीका ये था कि आप यहाँ पे क्लिक कर लो, keyboard आ जाएगा और इसे इनेबल करने के लिए राइट क्लिक और टास्क बार के सेटिंग्स की तरफ आपको जाना होगा। अगर आप विंडो प्लस आर विंडो की पकड़ के रखो, कुछ देर पहले आपने मॉडिफायर कीज पढ़ा, अल्फाबेट कीज पढ़ा, तो विंडो प्लस आर की प्रेस कर लो, विंडो की होल्ड करके रखो, आर प्रेस कर लो, आपके सामने ये वाला ये वाला डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। और इस डायलॉग बॉक्स के इनसाइड आपको कहा जा रहा कि भाई आप जो भी दोगे मैं उसे क्या करूंगा, रन करूंगा। तो इसका नाम रनर भी है, ये आपके कमांड्स को रन कर रहा होता है। तो इस वक्त हमें On-screen keyboard चाहिए होगा, तो मैं यहाँ पे O S K on screen keyboard short में लिखा जाता, ओके पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे On-screen keyboard आपके सामने आ जाएगा। तो आप कुछ इस तरह से भी keyboard को इनेबल कर सकते हो, यहाँ पे भी क्लिक करके आप keyboard को इनेबल कर सकते हो। जाहिर बात इस वक्त विंडो 11 स्मार्ट हो चुका है, वो डिटेक्ट कर रहा है कि पहले से स्क्रीन के ऊपर एक keyboard मौजूद है, तो ये वाला keyboard आपको नहीं मिलेगा। आप जैसे इसे क्लोज करोगे, यहाँ पे क्लिक करोगे, ये keyboard आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ पे आपको keyboard का सेटअप समझ आ चुका होगा, keyboard का स्ट्रक्चर समझ आ चुका होगा और ये टॉपिक्स जो हमने यहाँ पे देखे ये आपको क्लियर हो चुके होंगे। Keyboard के बाद आपको टाइपिंग सीखना होता है, तो अगर आपको टाइपिंग सीखनी है तो एक दफ़ा ज़रूर कमेंट कर ले, तो हम बेसिक से टाइपिंग स्टार्ट करेंगे और एडवांस की तरफ चले जाएंगे। हम इसमें वेबसाइट, सॉफ्टवेयर्स और भी बहुत सारी चीज़ें देखने वाले हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड है टाइपिंग सीखने के लिए तो एक दफ़ा ज़रूर कमेंट करके टाइपिंग को मेंशन कर लें। तो ये थी keyboard की लेक्चर। नेक्स्ट लेक्चर में हम फोल्डर को समझ रहे होंगे, तो आएंगे वापस फोल्डर के साथ।